इसमें जो आप ये मॉस देख रहे हैं, इसको हमने ऊपर टापू बनाया है और इसमें मॉस लगाया है और यहाँ से पानी ये खुद अब्जॉर्ब कर लेता है, यहाँ से खींच लेता है और ये हमेशा ग्रीन रहेगा।
इस सुंदर सा जो प्रकृति का परिदृश्य हमने तैयार किया है, यकीन मानिए अगर कोई स्ट्रेस में अगर कोई व्यक्ति इसको निहारता है तो ज़रूर ही उनको शांत शांति का अनुभव होगा, मन बिल्कुल ही शांत हो जाएगा और स्ट्रेस दूर हो जाएगा।
पिछले video में हमने दिखा चुका है कि इस landscape को हमने तैयार कैसे किया है। आज के video में हम buddha जी को स्थापित करेंगे और इसको decorate हम कैसे करेंगे, सारी जानकारी आप लोग को शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ईंट के छोटे छोटे टुकड़े लिए हैं और जो होल हैं, जो पानी निकलने के लिए हमने होल ड्रेनेज बनाया, वहाँ पे ईंट के टुकड़े रखे। अब फ्रेंड्स, हमने इस landscape के लिए एक बरगद का पेड़, बोनसाई पेड़ तैयार किया है। ये अभी पूरी तरह से बोनसाई बन नहीं पाया है अभी, क्योंकि बोनसाई बनने में बहुत समय लगता है फ्रेंड्स। ये लगभग तीन साल से हम इसको तैयार कर रहे हैं। आने वाले दिनों में, कुछ सालों में यहाँ से एरिया रोड निकलना चालू कर लेगा और बहुत ही ये सुंदर बरगद का पेड़ नज़र आएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने इसको कैरी बैग में तैयार किया है जड़ डेवलप कर, करने के लिए, और मेन रूट इसका हम काट चुके हैं। अब उसमें फंगीसाइड में इसको साफ़ कर रहे हैं ताकि फंगस न लगे, और पानी में सबसे हम जड़ को पूरी तरह से साफ़ किए हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, हमने ईंट के थोड़ा सारे टुकड़े इस landscape के मिट्टी वाले जगह हम जो जहाँ रखना है, इसको लगाना है, वहाँ रखे हैं। उसके बाद राइस हस्क हमने डाला है ताकि पानी आसानी से बाहर निकल जाए। बोनसाई सॉइल बनाने के लिए हमने बहुत बार दिखाया है video में, पिछले video में बता चुका है कि हम बोनसाई सॉइल कैसे बनाते हैं। इसका सॉइल मीडिया अलग होता है। सभी तरफ हम सॉइल डाल रहे हैं। वेल ड्रेन सॉइल बनाया जाता है इसके लिए। अब हम एक मटकी का टुकड़ा जो मिट्टी का होता है उसको हमने रखा है सपोर्टिंग के लिए, और सभी तरफ मिट्टी हम डाल रहे हैं। साथ में हमारे चाचा जी मदद कर रहे हैं हमारे। टाइम बहुत लगा फ्रेंड्स सबको सेटअप तैयार करने में। ये जो पत्थर आप देख रहे हैं, हम buddha जी को बैठाने के लिए आ, कोशिश कर रहे हैं कि आ, कौन से पत्थर में हम बैठाएं। बार बार हम देख रहे थे कि आ, कैसे लगेगा बैठाने पे।
तो ये बहुत बहुत ही सुंदर नज़र आ रहे हैं। ये जो buddha की मूर्ति पिछले वीडियो में हम दिखा चुके हैं फ्रेंड्स कि हमने हाथों से बनाया है, मिट्टी का है और इस, इस इनको हम पका के रखे और वाटर प्रूफ किए हैं। अब ये पूरी तरह से वाटर प्रूफ हो गए हैं buddha जी और हमने सुंदर सा पेंटिंग किया है। आप ज़रूर पिछला वीडियो देखिएगा। इसके बाद हम ये जो ग्रास है, कारपेट ग्रास, इसको हम कटिंग कर कर के इस landscape में हम पीछे पूरी तरह से बिछाएंगे। और इसके लिए फ्रेंड्स ये बहुत ही अलग सॉइल मीडिया होता है, सॉइल बनाए हैं हम लोग, रेत और वर्मी कंपोस्ट और मिट्टी को बारीक छान के और सारे तरफ हम बिछा रहे हैं green grass को और पत्थर को सारे तरफ सेटअप कर रहे हैं हम। नेचर में जैसा होता है वैसी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बाद सभी तरफ हम पानी डाल रहे हैं, हल्का हल्का सभी तरफ पानी। अब वक्त आ चुका है, हम इसे landscape में पानी डाल रहे हैं। पानी हमने पूरी तरह से डाल लिया है। फ्रेंड्स हम मॉस भी तैयार करते हैं। अभी गर्मी का दिन है, उसके बाद भी मॉस हमारे पास उपलब्ध है। यहाँ पे एक
इसमें जो आप ये मॉस देख रहे हैं, इसको हमने ऊपर टापू बनाया है और इसमें मॉस लगाया है और यहाँ से पानी ये खुद अब्जॉर्ब कर लेता है, यहाँ से खींच लेता है और ये हमेशा ग्रीन रहेगा।
अब buddha जी को हम स्थापित कर रहे हैं। अब फाइनली buddha जी अपने स्थान पे विराजमान हो चुके हैं। बहुत ही शांतचित होके ये ध्यानमग्न बैठे हुए हैं, ऐसा नज़ारा देखने को मिल रहा है। और हम Bonsai बनाने का और भी वीडियो शेयर करते रहते हैं। चैनल ज़रूर विजिट कीजिएगा फ्रेंड्स। इस landscape को हमने हम आउटडोर रखा हुआ है क्योंकि Bonsai का पौधा हम लगाए हैं और इस ग्रीन कारपेट घास को भी धूप की ज़रूरत पड़ता है, तो हम आउटडोर इस परिदृश्य को रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल में आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाला हर वीडियो आप लोग आप लोग को मिलता रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में और भी नए वीडियो आप लोग के लिए हम लेके आएंगे। Thank.